हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आ, आपका जो अपकमिंग एग्ज़ाम है आप उनकी तैयारी भी बहुत अच्छे से और ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो से बढ़ने से पहले जो भी बता दूं, जिन स्टूडेंट्स के पास जॉब नहीं है, यानी कि जो भी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब चाहते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ सारा अपडेट चाहते हैं, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं फॉर्म को भर के भी बताने वाला हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स को फॉर्म भरने में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, लेकिन उससे पहले हम जाएंगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, क्योंकि सारी वीडियो में मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा ही वीडियो बनाता हूं, ताकि आपको एक पल के लिए भी ये ना लगे कि ये वैकेंसी नहीं आई है, ये वैकेंसी फेक है या हम फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जल्दी से मैं फॉर्म का फॉर्मेट भी बता दूंगा कैसे भरना है। नाम और आप नाम, पापा का नाम, एड्रेस, बाकी सारा कुछ आपने डिटेल्स में भरना है अपने हाई स्कूल, जो भी आपने हाई स्कूल या एट्थ किया है उसके हिसाब से, ठीक है। चलिए पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन को जल्दी से रीड कर लेते हैं और बता देते हैं उसकी लास्ट डेट वगैरह कब तक है। बाकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ज़्यादा कुछ है नहीं, ये देख लीजिएगा अपनी तसल्ली के लिए आप देख लीजिएगा। इसकी जो नोटिफिकेशन की लास्ट डेट है, लास्ट डेट है दोस्तों 15 जनवरी सन 2021 तक आप अप्लाई कर लीजिएगा। और इसकी जो आवेदन प्रक्रिया है, यानी कि ये नोटिफिकेशन आ गया था दोस्तों बाईस बाईस दिसंबर सन 2020 तक आ गया था। बाकी का ये पोस्ट देख लीजिएगा, जो भी जहाँ से भी बिलोंग करता है ये वहाँ सारी पोस्टें दी हुई हैं। चलिए बाकी आगे पढ़ते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा अपना। दोस्तों मैं पहले ही एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता दूंगा, जिनके पास वन ईयर्स का ITI या फिर उनने टेंथ किया है या फिर उनके पास सर्टिफिकेट है। सर्टिफिकेट देखिएगा नीचे मेंशन किया हुआ है, ये आपके पास एनटीसी का या फिर एस बी एस सी वी टी का या एन सी वी टी का सर्टिफिकेट हो तो आप आसानी से अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर टेंथ पास पे भी, टेंथ पास पर भी वैकेंसी है। चलिए और बाकी का एजुकेशन क्वालिफिकेशन पढ़ लीजिएगा, वो ज़्यादा मैटर नहीं रखता है क्योंकि वो आप नोटिफिकेशन से पढ़ लोगे। और आगे चलते हैं, एस टी एस सी के लिए जो इन्होंने छूट है इसमें वो ज़्यादा रखी है। यहाँ पर तीन साल और पंद्रह पाँच साल और पंद्रह पाँच साल और तीन साल को एस सी और एस टी के लिए रखी है। और जो एज क्राइटेरिया आपका होना चाहिए जनरल के लिए अठारह से छब्बीस साल के लिए होना चाहिए। अठारह से छब्बीस के बीच में अगर आप आप हो तो इस फॉर्म को भरने के लिए आप एलिजिबल हो। देखिए online mode पे, यानी कि आप कुछ भी नहीं करना है और जहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई लिखा है वहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करके आप उस साइट इसमें दे रखी है नोटिफिकेशन में, वहाँ से भी जा सकते हो। वैसे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा सारे, तो आप वहाँ से भी जा सकते हो आसानी से। देखिएगा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें हम, सिलेक्शन प्रोसेस इसका पहले written exam होगा चौदह फरवरी सन दो हज़ार बी इक्कीस को, सॉरी इक्कीस को इसका written exam होगा। फिर उसके बाद आपकी मेरिट लगेगी, उसके बाद फिजिकल होगा और उसके बाद मेडिकल वगैरह होंगे, तो आपको आसानी से सिलेक्शन मिल जाएगा। यही है इसका सिलेक्शन प्रोसेस और बाकी इसमें कुछ खास है नहीं। और फिर भी कुछ समझ में नहीं आता है आप नोटिफिकेशन को रीड कर लीजिएगा। ये देखिएगा इसमें लिखा है संडे को आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। टेंटेटिवली डेट दी गई है, यानी आपात की स्थिति में ये डेट बढ़ाई या घटाई भी जा सकती है। चलिए इस जल्दी से बढ़ते हैं, इसका फॉर्म कैसे फिल करना है, ठीक है। इसका फॉर्म फिल करने में आपको परेशानी नहीं आई, इसलिए मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिएगा इसके ऑफिशियल साइट पे जाके आप सबसे नीचे आ जाइएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करते ही आपके लिए जॉब के जॉब के जो ऑप्शन है वो खुल जाएंगे। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिएगा ये जो जॉब है अप्रेंटिस का, पहले सबसे पहले देखिएगा दोस्तों फॉर्म खुल गया है, ये डेट वगैरह लिखी हुई है इसमें, ये देखिए। या सबसे पहले आपने रजिस्ट्रेशन करना है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का रजिस्ट्रेशन पहले कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करोगे तो आप अपना फॉर्म कर पाओगे। देखिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन भी बता, जिस रीज़न से आपने रजिस्ट्रेशन करना है उस पर क्लिक करना है। देखिए ये रजिस्ट्रेशन है और इसके ऊपर से लिखा है रजिस्ट्रेशन नाउ। रजिस्ट्रेशन नाउ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे वैसे ही आप इसके फॉर्म पर पहुंच जाओगे, जहां पर आपने अपना नाम देखिएगा ये सारा कुछ लिखा हुआ है। पहले पोस्ट नाम, फिर क्वालिफिकेशन और फिर आपने कौन सा कोर्स किया है और आपका पास आउट हुए हो, यानी कि पास आउट हो यस कर देना। अपना नाम और कंफर्म फर्स्ट नेम और मिडिल नेम, फिर कंफर्म मिडिल नेम करना है, फिर लास्ट नेम, फिर उसको कंफर्म करना है। आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना, आप इन आप नेशनल नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेना, इंडियन बर्थ ऑफ डेट डाल देना, कैटेगरी डाल देना और यहाँ पर अगर आप पीडब्ल्यूडी से हो तो वो भी डाल देना और आपने कितना परसेंट मतलब कितने परसेंट डिसेबल्ड हो वो भी डाल देना आप, अगर डिसेबल्ड हो तो, ठीक है। अगर डिसेबल्ड नहीं हो तो ये ऑप्शन को नो कर देना, कोई दिक्कत नहीं है भरने में। और बाकी सारा फॉर्म है, अपना नंबर, ईमेल आईडी वगैरह सही सही से डालना ताकि आपका जो ओटीपी है वो आने में आपको दिक्कत ना हो। यहाँ पर टिक करना और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नाउ कर देना, बहुत ही सिंपल है। फिर रजिस्ट्रेशन नाउ करके एक रजिस्ट्रेशन के लिए जो दोबारा मैंने फॉर्म बताया था उसमें जाना और वहाँ पे अपना ये देखिएगा, यहाँ से पीछे जाना थोड़ा प्रॉब्लम करता है दोस्तों कभी-कभी, तो एक दो बार करिएगा पीछे चले जाओगे आप, ठीक है। फॉर्म भर के सबमिट कर लीजिएगा और फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Next vacancy में मिलते हैं और इससे अच्छी वैकेंसी अगर आपके लिए कोई आती है तो मैं टाइम पर प्रोवाइड करा देता हूँ सबसे पहले। चलिए बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, अपने घरों में आप सुरक्षित रहिएगा, सेफ रहिएगा।